Hello friends, welcome to Sikshapur. मैं अविनाश कुमार। इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Plant a Seed का क्वेश्चन आंसर, यानी कि इसका एक्सरसाइज हम लोग पूरा कंप्लीट करेंगे। इस चैप्टर को हम लोग पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, अगर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं जाकर के प्ले लिस्ट में इसका वीडियो। यह चैप्टर D.A.V पब्लिकेशन के क्लास फिफ्थ के English रीडर में दिया हुआ है, फिफ्थ यूनिट में। तो चलिए चलते हैं। जो लोग अभी तक मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए चलते हैं इसके फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए B one, look at the slogans. Slogan को देखिए, गिवन बिलो दिया गया है नीचे, ये सब स्लोगन का रहा देखने के लिए। These kinds of slogans, मतलब स्लोगन मीन्स होता है नारा, मतलब नारों के ये सब प्रकार, स्लोगन के ये सब प्रकार, यानी कि ये सब प्रकार आर सीन एवरीवेयर नाउएडेज, मतलब दिखाई देते हैं। आर सीन मतलब दिखाई देते हैं, देखने को मिलते हैं। एवरीवेयर मतलब हर जगह, प्रत्येक जगह, नाउएडेज मतलब आजकल, इन दिनों। What do they indicate, वे क्या इंडिकेट करते हैं, वे क्या सूचित करते हैं, क्या इंडिकेट करते हैं। Discuss in groups of four, मतलब चार लोगों का ग्रुप्स में डिस्कस करें। देन तब राइट पैराग्राफ, तब उसके बाद पैराग्राफ लिखें इन अबाउट चालीस वर्ड्स, चालीस वर्ड्स में ऑन द गिवन टॉपिक, मतलब दिए गए टॉपिक पे, यानी कि आवर इन्वायरमेंट पे क्या लिखना है, एक पैराग्राफ लिखना है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। Environment is the nature and surroundings. Environment क्या है, नेचर है यानी प्रकृति है, एंड सराउंडिंग और सराउंडिंग है, इन विच, सराउंडिंग मतलब होता है चारों तरफ, इन विच जिसमें ऑल प्लांट्स, ये चारों तरफ जो है जिसमें सभी प्लांट्स, एनिमल्स, सभी एनिमल्स, ह्यूमन मतलब सभी मानव, and other living beings live, और दूसरे जीवित प्राणी, अदर लिविंग बीइंग मानी दूसरे जीवित प्राणी, लिव मतलब रहते हैं। It plays a major role, यह प्ले करता है, ए मेजर रोल मतलब बहुत ही बड़ा रोल अदा करता है, in giving birth to a new life, मतलब नए जीवन को, न्यू लाइफ को जन्म देने में, इन ग्रोथ ऑफ लाइफ मतलब जीवन के ग्रोथ वृद्धि में, सर्वाइवल ऑफ लाइफ जीवन को जीने में, जीवन यापन करने में, and overall well being of any life, और किसी भी जीवन को अच्छे से जीने के लिए ये सब में क्या करता है, मेजर रोल अदा करता है। Environment also provide us with several other natural resources. Environment बहुत प्रोवाइड करता है मतलब देता है, अस मतलब हम लोगों को, with several other natural resources also मतलब भी, मतलब अनेकों प्राकृतिक रिसोर्सेज भी देता है। दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इट इंक्लूड सनलाइट, इसमें क्या क्या शामिल है, इसमें इंक्लूड है, शामिल है सनलाइट, सूर्य का प्रकाश देता है, एटमॉस्फेयर देता है, लैंड देता है, भूमि इसमें शामिल है, प्लांट्स शामिल है, एनिमल्स शामिल है, सी लाइफ समुद्री जीव, मिनरल्स, डिफरेंट स्पेसीज अलग अलग प्रकार के स्पेसीज मतलब प्राणी, एंड एवरीथिंग दैट अकर्स और वह प्रत्येक चीज़ जो पाया जाता है नेचुरली प्राकृतिक रूप से ऑन अर्थ पृथ्वी के ऊपर। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं, इससे आप लोग अलग भी लिख सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन देखिए, some incomplete sentences are given below. कुछ इनकम्प्लीट मतलब आधा अधूरा complete sentences are given below मतलब नीचे दिया गया। On the basis of your understanding of the poem, poem के समझ के आधार पर टिक द करेक्ट ऑप्शन, सही ऑप्शन पर टिक लगाएँ, टू कंप्लीट देम उनको कंप्लीट करने के लिए। When a seed is planted in the ground, जब एक सीड एक बीज को ग्राउंड में लगाया जाता है, बोया जाता है, प्लांट किया जाता है, तो सही आंसर क्या होगा? It it becomes a seedling, ये आपका सही आंसर होगा। द लिटिल प्लांट, सही आंसर क्या होगा? Withstand different climate climatic condition, मतलब अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशन में भी वह विथ मतलब खड़ा रहता है, चाहे ठंडा हो या जहाँ गर्मी हो, हर मौसम में वह खड़ा रहता है। Each dying tree leaves behind, मतलब प्रत्येक मरता हुआ पेड़ जो मर जाता है पेड़, वह छोड़ जाता है अपने पीछे क्या छोड़ जाता है? तो सीड्स होगा। Next, the message of the poem is that, मतलब पोएम का मैसेज है कि क्या होगा? तो इसका वन शुड प्लांट सीड, मतलब प्रत्येक को, हर एक को ए, एक सीड प्लांट करना चाहिए, एक बीज बोना चाहिए, प्लांट लगाना चाहिए। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर है complete the life cycle of seed, मतलब सीड के बीज के लाइफ साइकिल को कंप्लीट करें। फर्स्ट में है सीड इज प्लांटेड, मतलब बीज बोया जाता है। उसके बाद क्या होता है? It turns into a little seedling, या छोटा सा सीडिंग में बदल जाता है। उसके बाद इट लीव्स, इसके पत्तियाँ चेंज मेनी, मतलब बदलते हैं, बहुत सारे रंग बदलते हैं, पत्तियों का बहुत सारा रंग बदलता है। It grows into a big tree, उसके बाद क्या होता है? यह बड़ा सा पेड़ में बदल जाता है, ट्री में बड़ा हो जाता है पेड़ में। उसके बाद गिव्स कूल शेड, ठंडा हवा, शेड ठंडी छाया देता है। उसके बाद ग्रो ओल्ड एंड डाइज, और मतलब बड़ा होता है, बूढ़ा होता है और मर जाता है। उसके बाद लिव्स बिहाइंड ए सीड, उसके बाद फिर क्या कहता है? छोड़ता है बिहाइंड ए सीड, मतलब अपने पीछे सीड को छोड़ जाता है, मतलब बीज छोड़ देता है, छोड़कर जाता है। उसके बाद फिर उस बीज को प्लांट किया जाता है। इस तरह से इसका लाइफ साइकिल चलता रहता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव।
देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, match the phrases given in column A. Column A में जो दिया गया है उस फ्रेजेज को मैच कीजिए विद their meaning, उनके मीनिंग के साथ, उसके मीनिंग के साथ in column R, column B. देखिए आपका होगा withstand the heat and snow, तो फर्स्ट का होगा आपका ये, मतलब हीट और गर्मी और बर्फ में भी यह खड़ा रहता है। बोल्डली फेस द हॉट, उस फेस, फेस का उसका सामना करता है गर्मी का एंड ठंडा वेदर का, तो इसका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा। उसके बाद स्पॉट इनटू ए ट्री, यह अंकुरित होता है एक ट्री में, तो सेकंड का क्या होगा, डी नंबर होगा, इसका ये हो जाएगा। Fulfil their life long deed, third का क्या होगा, बी नंबर होगा। Spread its wings of life, तो इसका क्या होगा, ए नंबर होगा। लीव्स टर्न मेनी सेट, मतलब पत्तियों का बहुत सारा रंग बदलता है पत्तियों का, तो ये आपका होगा सी नंबर होगा। वैसे यहाँ भी हम लिख दिए हैं। अगला क्वेश्चन है question number six, what does the poet mean by the phrase wings of life. मतलब जो फ्रेज जो दिया गया है विंग्स ऑफ लाइफ, जो फ्रेज दिया गया है पोएम में, तो ये जो विंग्स ऑफ लाइफ है इससे पोएम का क्या, पोएट का क्या मतलब है, पोएम के अनुसार इसका विंग्स ऑफ लाइफ का क्या मीनिंग है। Why has it been used, इसका क्यों यूज किया गया है। टू डिस्क्राइब मतलब वर्णन करने में, द ग्रोइंग ट्री मतलब बढ़ता हुआ ट्री को, को डिस्क्राइब करने में क्यों इसका यूज किया गया है। तो इसका आंसर देखिए, by the phrase wings of life, ये जो इस फ्रेज से विंग्स ऑफ लाइफ फ्रेज से द पोएट मीन्स, मतलब पोएट का मतलब है लीव्स एंड ब्रांचेज। पोएट का मा क्या मतलब है, पत्तियों एंड ब्रांचेज मतलब है। पोएट के अनुसार विंग्स ऑफ लाइफ का मतलब पत्तियां एंड ब्रांचेज, शाखाएं यानी कि पत्तियां और शाखाएं। They have been used to describe the growing tree, मतलब वे इसका यूज किए हैं एक ट्री को डिस्क्राइब, बढ़ते हुए ट्री को, ग्रोइंग ट्री को डिस्क्राइब करने में, वर्णन करने में। बिकॉज क्योंकि the tree carries leaves and branches, क्योंकि पेड़ रखते हैं, पेड़ में मतलब होते हैं पत्तियां और ब्रांचेज होते हैं, शाखाएं होते हैं। विथ इट, इसके साथ मतलब पेड़ के साथ पत्तियां और शाखाएं होती है। वाइल ग्रोइंग, जब वह बढ़ रहा होता है, विच सपोर्ट, जो कि सपोर्ट करता है लाइफ, लाइफ को, टू ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म, सभी जीवित ऑर्गेनिज्म, सभी जीवित प्राणियों।
के लिए लाइफ को सपोर्ट करता है। मतलब इन पत्तियों को खा करके बहुत सारे जीव जीवित रहते हैं, इसलिए यह सपोर्ट करता है लाइफ को। तो इस तरह से ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स खत्म। अगला क्वेश्चन है, देखिए question number seven, answer the following questions briefly, मतलब निम्नलिखित निम्नलिखित क्वेश्चन का आंसर दें, ब्रीफली दें। फर्स्ट क्वेश्चन है देखिए, why does the poet want everyone to plant a seed, मतलब क्यों पोएट चाहता है प्रत्येक लोगों से Plant a Seed मतलब एक बीज बोना, क्यों चाहता है? इसका आंसर देखिए, why does the poet want everyone to plant a seed, answer होगा the poet wants everyone, poet चाहता है प्रत्येक लोगों से टू Plant a Seed एक बीज बोने के लिए, because क्योंकि it grow it grows into a big tree, क्योंकि यह बड़ा होता है, it grow यह बढ़ता है, ग्रो करता है इनटू ए बिग ट्री में, मतलब बड़ा होकर एक बड़ा सा ट्री बनता है, एंड सपोर्ट लाइफ, और लाइफ को सपोर्ट करता है टू ऑल लिविंग बीइंग, सभी जीवित प्राणियों के लिए। अगला क्वेश्चन है, how are trees important to us, tree हमारे लिए कैसे इंपॉर्टेंट है? How are trees important to us, answer होगा ट्रीज आर इम्पोर्टेंट, पेड़ मतलब इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, टू अस हमारे लिए, इन the following way, इन निम्नलिखित तरीकों से इम्पोर्टेंट है। पहला है क्या, दे गिव अस ऑक्सीजन, वे हाँ हमारे लिए ऑक्सीजन देते हैं। दे प्रोवाइड फूड, वे फूड देते हैं, प्रोवाइड करते हैं। प्रोटेक्शन देते हैं, एंड होम और घर देते हैं, फॉर मेनी बर्ड्स, बहुत सारे पक्षियों के लिए, एंड ममल्स और बहुत सारे ममल्स के लिए। They provide us the material, way material provide करते हैं for tools and shelter, tools के लिए और शेल्टर के लिए, शेल्टर मतलब घर एक तरह से हो गया। दे रिड्यूस पोल्यूशन, वे पोल्यूशन को रिड्यूस करते हैं। They help to combat global warming, way help करते हैं ग्लोबल वार्मिंग से लड़ने के लिए, कम्बैक्ट, कम्बैक्ट मीन्स लड़ना, by observing carbon dioxide, carbon dioxide को ऑब्जर्व करके। अगला क्वेश्चन है, व्हाट विल हैपन, क्या होगा, if there are no tree on earth, यदि कोई भी पेड़ ना हो पृथ्वी पर तो क्या होगा? आंसर होगा if there are no tree on the earth, यदि पृथ्वी पर कोई भी पेड़ ना हो, अर्थ आवर मदर, तो क्या हो जाएगा, हमारी जो मदर है अर्थ, जो पृथ्वी हमारी मातृभूमि है, will appear, will wear a deserted look, मतलब डिजर्टेड लुक में पहन लगी, डिजर्टेड लुक पहन लगी मतलब वेयर मैंने पहनना होता है, इसका मतलब कि डिजर्टेड लुक में हो जाएगी, मतलब रेगिस्तान जैसा लुक हो जाएगा, रेगिस्तान जैसा दिखने लगेगा हमारी मातृभूमि। स्कॉर्चिंग हीट, झुलसाने वाली गर्मी, will make our life unbearable, मतलब झुलसाने वाली गर्मी हमारे जीवन को बनाएगी, हमारे जीवन को अनबियरेबल मतलब असहनीय बनाएगी, मतलब जिसे जिसे सहन न किया जा सके। एंड एग्जिस्टेंस ऑफ लाइफ, और जो लाइफ का अस्तित्व है, जीवन का जो अस्तित्व है, ऑन द अर्थ, इस पृथ्वी पर, विल बी ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल, मतलब हो जाएगा लगभग, इम्पॉसिबल मीन्स लगभग हो जाएगा, इम्पॉसिबल हो जाएगा, असंभव हो जाएगा। विल बी ऑलमोस्ट मतलब हो जाएगा, विल बी हो जाएगा, ऑलमोस्ट मतलब लगभग, इम्पॉसिबल मतलब असंभव हो जाएगा जीवन का अस्तित्व। तो इस तरह से ख़त्म हो गया। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जो लोग चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय।